हाँ, तो हम इसमें बता रहे थे कि हमको क्या चाहिए, इस तरीके का रांगा का कलेक्शन चाहिए होता था उस जमाने में। ये बहुत हैवी क्वांटिटी हुआ करती थी। हैवी क्वांटिटी मतलब यहाँ पे आप उदाहरण हम दिखाते हैं, ये सोचिए ये किसी press का स्टोर रूम है,
उसमें सारे वर्ड्स रखा रहता
सारा कैरेक्टर रखा हुआ है, सारा स्टॉक करके।
हम्म।
और ये स्टॉक करके रखना मतलब ही टन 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 के हिसाब से होगा, क्योंकि एक तो भारी होता है वो।
हेवी
तो ऐसे स्टॉक करके रखना, फिर इसको एक कोई इंसान होता था जो इस तरीके से जो चीज़ें छापनी है, जो चीज़ें छापनी है उसके कैरेक्टर्स को प्लेट से उठा करके, मतलब यहाँ से उठा करके ये जैसे बॉक्स बाय बॉक्स, और उसको अरेंज करता था।
अरेंज करना।
उसके बाद इस प्लेट को उल्टा डिजिट में, उल्टा था ही छपा हुआ सारा का सारा, और उठा करके अब उस प्लेट को, यानी इस प्लेट को चढ़ाया जाता था फिर फाइनली मशीन के ऊपर।
वो भी उल्टा डिजिट में ना।
मशीन के ऊपर में कौन से मशीन के ऊपर, तो जो मशीन अभी दिखाई दिया था शुरू में आया था, ये इस मशीन के ऊपर। उसके बाद ये छपने का काम करता था, मतलब इसमें इंक लगता था, ये जो बेलन के आकार में दिख रहा है इस पे इंक लगता था और ये फोर्स से छपाई का काम पूरा होता था। जैसे इसको हम अगर दिखाना चाहें कि छपने का काम किस तरीके से होता था, तो ये देखिए कैसे छपाई का काम होता था एक जमाने में। ये छप रहा है, देखिए कैसे कैसे अरेंज कर रहा है कैरेक्टर्स को ये। हाँ, इस तरीके से सारे कैरेक्टर्स को इस प्लेट में अरेंज किया जा रहा है। जब अरेंज हो जाएगा तो सोचिए कि अगर हमको कोई बॉर्डर देना है, अगर कोई बॉर्डर देना है किसी मैटर के चारों, तो मतलब मेरे पास बॉर्डर बना हुआ होना चाहिए रांगा।
स्पेशल
हाँ, कोई चीज हमको अगर बड़े फॉन्ट साइज में लिखना है तो अलग से चाहिए, छोटा में कुछ लिखना है तो अलग से चाहिए, बोल्ड में कुछ लिखना है तो वो अलग से चाहिए उसका कलेक्शन।
उसका भी अलग
इस कारण से ये बहुत, हाँ, बहुत भारी काम था। फिर ये चढ़ता था मशीन पे प्लेट इस तरीके से, लॉक हुआ, फिर मशीन में इंक दिया गया। इंक देने के बाद अब छपाई का काम शुरू किया जाता था। ये कुछ, ये मैनुअल है, ये सत्तर के समय या उससे पहले के समय के ये मशीन है, देखिए। और तब जा कर के छपा कुछ इस तरीके का। अब इसमें अगर मान लेते हैं आपको कोई लोगो दिख रहा है, लाइक कोई फोटो दिख रहा है, लाइक गणेश जी का फोटो दिख रहा है या स्वास्तिक का कुछ दिख रहा है, तो समझिए कि उसका उस ढंग का बना हुआ रांगा उसके पास होगा मौजूद, तो वो लगाया तब जाकर के छापा। ये जमाना था पहले, यानी छपाई का काम पहले होता था इसी प्रकार से। ये ट्रेडिशन अब ऑलमोस्ट समाप्त हो गया है, ऑलमोस्ट ये ट्रेडिशन खत्म है। लेकिन मशीन्स अभी भी पड़े हुए हैं लोगों के पास। आप मार्केट अगर घूमें तो बहुत सारे printing press में आपको ऐसे मशीन्स देखने को मिलेंगे जो कि जंग खा रहा हो। फिर इस पे दिमाग लगाया गया, दिमाग लगाया गया क्या कि क्यों ना हम ऐसा करें कि कोई टेक्नोलॉजी ऐसा आ जाए कि डिज़ाइन हम बनाएँ कंप्यूटर से, अब प्लेट वो तैयार कर दे। तो ऐसा नहीं होता है। अब इसके लिए होता क्या है, तो कंप्यूटर से डिज़ाइन, डिज़ाइन तो आप जैसा चाहेंगे वैसा बना लेंगे, जैसा मतलब वैसा। अब हमको ऐसा भी चाहिए तो अब दिक्कत नहीं है। अब बॉर्डर जैसा चाहिए हमको दिक्कत नहीं है, हमको सिंगल लाइन के जगह डबल लाइन चाहिए तो भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि कंप्यूटर में तो डिज़ाइन हो जाएगा। हमको लोगो जरा सा छोटा नहीं बड़ा चाहिए तो भी दिक्कत नहीं है, हमको रंगा का जरूरत ही नहीं है, ये खत्म हो गया। जमाना आ गया screen printing का कि डिज़ाइन कंप्यूटर से बनाएँगे जो भी बनाना है, और उसको बना करके एक दूसरी टेक्नोलॉजी, जो पुराना ट्रेडिशनल मेथड था उससे हट करके जो जो टेक्नोलॉजी है उसको हम कहते हैं screen printing. Screen printing जिस माध्यम से ये कार्ड छपा हुआ है, ये कार्ड screen printing से ही छपा हुआ है। हाँ, screen printing से छपा हुआ है। हाँ, अब कहिए हम जूम करके क्या देखना चाहिए इसमें, समझने वाली बात है, जो screen printing से छपता है तो उसमें एक केमिकल मिलाए जाते हैं कलर में, उस केमिकल का गंध इसमें रह जाता है, उस केमिकल को कहते हैं reducer, केमिकल का नाम है reducer. हाँ, ये reducer उस तरीके का केमिकल होता है कि अगर उससे आपका वो जैकेट धो दिया जाए तो प्योर वाइट हो जाएगा, स्कूल ड्रेस टाइप वाइट। वो करता क्या था, कलर को पतला करता था। अब एक लीटर के डब्बे में कलर आया, उसमें थोड़ा reducer मिला दिया गया तो कलर पतला हुआ, छपने लायक हुआ। अब ये मैनुअल प्रोसीजर है पूरा ही। मैनुअल प्रोसीजर मतलब एक पर्दे पर पहले एक कोट लगाया जाता है, फिर कंप्यूटर पे डिज़ाइन बना करके उस डिज़ाइन को एक खास किस्म के पेपर पे प्रिंट आउट लिया जाता है। उस पेपर को कहते हैं ट्रेसिंग पेपर।
ट्रेसिंग पेपर ये एक खास किस्म का कागज है जो आम तौर पे आपको देखने को नहीं मिलेगा कहीं भी। press के अलावा ट्रेसिंग पेपर आप कहीं नहीं देख पाएंगे। उस ट्रेसिंग पेपर पे उस चीज को प्रिंट आउट लिया जाता था। था हम शब्द क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि अब ये टेक्नोलॉजी भी धीरे धीरे पुरानी होती जा रही है। तो <clears throat> उस पेपर पे प्रिंट लेने के बाद उस पेपर और एक फ्रेम, लकड़ी के एक फ्रेम में एक पर्दा लगा हुआ था जिसमें हम बोले कि कोट लगाया जाता था, एक खास कलर का कोट जिसे सोना कोट कहते थे। अब उस कोट पे वो पेपर रख करके एक प्रोसीजर है, पूरा प्रोसेस है, वो फॉलो करवाया जाता था, जिसमें उसको धूप दिखाना या लाइट दिखाना होता था 10 से 12 सेकंड के लिए, जिसके कारण पेपर पे वो जो छपे हुए कैरेक्टर्स हैं, जो खास पेपर पे छपे हुए हैं, और यहाँ फ्रेमिंग में जो पर्दा इस्तेमाल हो रहा है वो भी खास किस्म का है इस पर्टिकुलर काम के लिए, जो कोटिंग है वो भी कुछ खास केमिकल से करा गया, करा जाता था। तो होता ये था कि वहाँ पे वो पर्दे पे ये चीज़ें छप जाती थी और बन जाता था एक छनना। छनना कुछ वैसा समझिए, सूती कपड़ा का छनना कैसा होता है, कुछ भी डालिए तो मोटा चीज़ ऊपर रह जाएगा और बाकी नीचे से छन करके आ जाएगा। छठ पूजा में जो लोग सड़क पे डिजाइन बनाते हैं, सोचिए कैसे बनाते हैं, बहुत कलाकारी रहता है रोड पे। कभी नहीं बनाए हैं?
वो तो छनना वाला जो रहता है वो सांचा टाइप का।
उस पे प्रिंट एक रहता है।